एक गांव में एक घना जंगल था। उस जंगल में बहुत से जंगली जानवर रहते थे। इसी वजह से वहाँ कई शिकारी शिकार के लिए आते रहते थे। एक दिन उसी जंगल से एक तांत्रिक गुजर रहा होता है। उसके हाथ में एक बोतल होती है जिसमें एक चुड़ैल कैद होती है। ए तांत्रिक, छोड़ दे मुझे, बहुत दिनों से कैद हूँ मैं इस बोतल में, अब तो छोड़ दे, बदले में चाहे तो मुझसे पैसे ले ले।
<laughs> यहाँ भी रिश्वत। अरे चुड़ैल, मैं तांत्रिक भला पैसों का क्या करूँगा, लेकिन अगर तुझे छोड़ा तो तू लोगों को बहुत नुकसान पहुंचाएगी, इसलिए तुझे तो मैं कोणी छोड़ूं। <laughs>
लेकिन जैसे ही तांत्रिक थोड़ा आगे बढ़ता है, उसका पैर नीचे एक पत्थर से टकराता है और वो गिर जाता है।
आए मर गया रे।
उसका सर जमीन से टकराता है, जिसकी वजह से वो बेहोश हो जाता है।
आ!
बोतल उसके हाथ से छूटकर टूट जाती है। बोतल के टूटते ही चुड़ैल बाहर आ जाती है। <laughs> कितने दिनों के बाद बाहर की हवा ली है। इस दुष्ट ने तो मुझे चूहा ही बना डाला था, लेकिन अब मैं नहीं रुकने वाली। अब खूब मजे लूंगी बाहर। <laughs> जब तक ये मुआ बेहोश है, मैं यहाँ से भाग जाती हूँ। <laughs> ऐसा कहकर चुड़ैल वहाँ से भाग जाती है। उधर कुछ देर बाद तांत्रिक को होश आता है। वो चुड़ैल को ना पाकर बहुत दुखी होता है।
अरे यार, दुष्ट चुड़ैल तो बोतल से भाग गई, मुझे जल्दी ही कैद करना होगा, नहीं तो ये निर्दोष लोगों को मारेगी।
ऐसा कहकर तांत्रिक भी चुड़ैल की खोज में जंगल में चला जाता है। उसी जंगल में एक दिन एक शिकारी राका अपने दोस्त चिंटू के साथ आता है।
<laughs> क्या जंगल है भाई, यहाँ तो मेरा शेर पकड़ने का सपना पूरा हो ही जाएगा। <laughs> तीस साल से चालीस साल का हो गया हूँ, लेकिन एक दो जंगली सुअरों के अलावा एक भी ढंग का जानवर नहीं पकड़ पाया।
हाँ, बात तो सही करत हो राका भैया, लेकिन हम शेरों को पकड़ेंगे कैसे? वैसे भी आप कमजोर हैं शिकार में। हुँ?
मुझे तुमसे इस तरह के जवाब की उम्मीद थी। <laughs> चल देख छोटे, मेरा प्लान। <laughs>
ऐसा कहकर राका चिंटू को लेकर एक घनी झाड़ी के पीछे जाता है और एक बड़ा सा पिंजरा दिखाता है। पिंजरा देखकर चिंटू खुश हो जाता है।
<laughs> वाह, मान गए राका भैया, आपके पास तो सचमुच गजबे दिमाग है। वाह, मजा ही आ गया।
अपनी तारीफ सुनकर राका ओवर कॉन्फिडेंस में आ जाता है और बोलता है,
छोटे, अभी तो तूने मेरा दिमाग देखा ही नहीं है, अब देख।
ऐसा कहकर राका पिंजरे के अंदर एक बकरी बांध देता है और बोलता है,
<laughs> अब इस बकरी के लालच में शेर पिंजरे के अंदर आएगा और फिर जाल में फंस जाएगा।
<laughs> बस छोटे, अब यहाँ से चलते हैं। सुबह देखना अपने भाई का कमाल।
फिर राका और चिंटू वहाँ से चले जाते हैं। रात में Chudail वहाँ भटकते हुए आती है। उसे बड़ी जोरों की भूख लगी होती है। कितने सालों से मैंने ढंग का मांस नहीं खाया, ना खून ही चखा है। आज उस तांत्रिक से आजाद होने के बाद भूख भी कुछ ज्यादा ही लग रही है। तभी Chudail की नजर पिंजरे में बंधी बकरी पर पड़ती है। बकरी देखकर वो खुश हो जाती है। <laughs> लगता है शैतान ने मेरी सुन ली। क्या मस्त बकरी है, इसे खाने में मजा आ जाएगा। <laughs> Chudail खाने के लालच में पिंजरे के अंदर चली जाती है, लेकिन जैसे ही वो अंदर आती है पिंजरे का दरवाजा बंद हो जाता है। लेकिन Chudail खाने के लालच में कुछ नहीं देखती और बकरी को मारकर खा जाती है। खाने के बाद Chudail पिंजरे से निकलने की कोशिश करती है। अरे फिर से फंस गई रे, ये क्या हो गया? ये तो पिंजरा है, लेकिन इस जंगल में ये पिंजरा किसने लगाया? ओह, मेरी तो जिंदगी ही खराब है, अब क्या करूं? Chudail पिंजरे से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन निकल नहीं पाती और थक कर पिंजरे में ही सो जाती है। अगली सुबह चिंटू पिंजरे के पास आता है।
<laughs> आज कोई ना पकड़ में आया हो, इस झंडू शिकारी का मजाक उड़ाऊंगा, बहुत ज्ञान बांटता है। हम्म।
लेकिन तभी उसकी नजर Chudail पर पड़ती है, जिसे देखकर चिंटू घबरा जाता है और चिल्लाने लगता है।
राका भैया, अरे मर गए रे, बाहर आओ, देखो क्या पंगा हो गया। Chudail.
चिंटू के चिल्लाने की आवाज राका को आती है।
<laughs> ये चिंटू भी ना कुछ भी हो चिल्लाने लगता है, पता नहीं किसे देखकर Chudail Chudail कर रहा है। अरे मेरी बीवी तो घर पर है। हूँ, चलो चलकर देखता हूँ।
ऐसा कहकर राका भी चिंटू और पिंजरे के पास पहुंचता है, लेकिन Chudail को देखकर वो भी डर जाता है।
ये क्या है छोटे? ये, ये, ये तो Chudail है, ये कहाँ से आ गई? हमने तो शेर पकड़ने का प्लान बनाया था रे।
उन दोनों को देखकर Chudail गुस्से में आ जाती है और बोलती है, सुनो जोकरों, बहुत हुआ चीखना चिल्लाना, अब जल्दी से इस पिंजरे का दरवाजा खोलो ताकि मैं यहाँ से जा सकूं। Chudail को गुस्से में देख चिंटू,
वाह Chudail जी, हम दोनों जोकरों जैसे दिखते जरूर हैं, हैं नहीं का समझती हो तुम हमका? हम तुमको खोल दें और तुम हम दोनों का चिकन तंदूरी बना दो, हैं? वाह।
देखो, मैं तुम दोनों की बकवास सुनने नहीं आई हूँ, जल्दी से खोल दो ताकि मैं यहाँ से चली जाऊँ। और मेरा वादा है कि मैं तुम दोनों को कुछ नहीं कहूंगी। चलो खोलो अब।
<laughs> नहीं नहीं, अब हम दोनों तुम्हारी बातों में नहीं आने वाले, हम नहीं खोलेंगे तुम्हें।
ऐसा कहकर राका और चिंटू वहाँ से चले जाते हैं और अपने तंबू में आकर आपस में बात करते हैं।
भैया, इस Chudail को अगर हमने छोड़ दिया तो ये हमें मार डालेगी, लेकिन मेरे दिमाग में एक स्कीम आ रही है।
तो इतनी देर से क्यों पहेलियां बना रहा है भाई? क्या अगले साल बोलेगा भाई? हाँ? <laughs>
आप तो गुस्से में आ जाते हो। पहले सुनो तो सही, मैं कह रहा हूँ कि अब तो पिंजरे में आ ही गई है, क्यों ना हम इसे लोगों को दिखाएँ और पैसे बनाएँ।
<laughs> वाह छोटे वाह, तेरे पचास ग्राम के भेजे में लाखों का आइडिया आ गया। वाह गजब आइडिया है गजब।
इसके बाद राका और चिंटू अपने प्लान के हिसाब से चुड़ैल के पिंजरे को जंगल से बाहर निकालकर गाँव के किनारे ले जाते हैं और उसकी प्रदर्शनी लगा देते हैं। लोग भी पिंजरे में कैद चुड़ैल को देखने आने लगते हैं और चुड़ैल के पिंजरे के पास खड़े होकर बातें करते हैं।
<laughs> अरे हम तो पहली बार चुड़ैलवा को इतने करीब से देखा हूँ और वो भी ज़िंदा। <laughs> मज़ा आ गया भैया, मज़ा आ गया। <laughs> सही कहा था पोपट भैया, इसको देखने में तो शेर से भी ज़्यादा मज़ा आता है। बस एक ठो कमी रह गई, ये कुछ करतब दिखा देती तो पूरा सर्कस की फीलिंग आ जाती। <laughs>
उन दोनों की बात सुनकर चुड़ैल को गुस्सा आ जाता है और वो बोलती है, मेरा करतब देखेगा चमगादड़ की शक्ल वाले, एक बार आज़ाद हो जाऊँ फिर दिखाती हूँ तुम्हें करतब। चल फुट यहाँ से। चुड़ैल को गुस्से में देख गाँव वाले वहाँ से भाग जाते हैं। धीरे धीरे चुड़ैल के बारे में आसपास के गाँव में भी पता चल जाता है और लोग उसे देखने आने लगते हैं और राका और चिंटू की भी खूब कमाई होने लगती है।
छोटे, तेरा आइडिया तो काम कर गया, इतना पैसा आ रहा है, ये ले, थोड़ा तू भी ले ले।
ऐसा कहकर राका चिंटू को कुछ पैसे देता है जिसे देख चिंटू बोलता है,
बस क्या राका भैया, इतना सा ही। हम तो सोचे थे कि हमें आधा हिस्सा मिलेगा, लेकिन आप तो हमें खाली चिल्लर दिए दे रहे हो।
चिंटू की ये बात सुनकर राका को गुस्सा आ जाता है और वो चिंटू को बोलता है,
अब तेरी इतनी औकात हो गई छोटे, तो मुझसे पार्टनरशिप करेगा। चल फुट यहाँ से, जितना है उतना रह।
राका की बात सुनकर चिंटू उदास मन से वहाँ से निकलता है, लेकिन तभी चुड़ैल उसे बुलाती है। <laughs> चिंटू भैया जरा इधर आओ। इस राका के बच्चे ने तुम्हारा अपमान करके ठीक नहीं किया। आखिर आइडिया तो तुम्हारा ही था, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था।
बात तो ठीक है चुड़ैल जी तुम्हारी, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, वो राका बहुत तगड़ा है, हमको मारेगा बहुत।
<laughs> तुम डरते बहुत हो, लेकिन अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी जगह उस राका से बदला ले सकती हूँ। बस तुम्हें मुझे आजाद करना होगा।
ना बाबा ना, कहीं तुमने मुझे ही मार डाला तो है? नहीं नहीं, मैं नहीं।
मैंने सही समझा तुम्हारे बारे में, तुम तो सचमुच बहुत डरपोक हो। अरे हम चुड़ैलों की भी कोई जुबान होती है। फिर चिंटू बदले की भावना और चुड़ैल की बातों में आकर चुड़ैल को पिंजरे से आजाद कर देता है।
देखो चुड़ैल जी, मैंने तुम्हें आजाद कर दिया, अब जाकर राका के बच्चे से मेरा बदला ले लो, जाओ।
<laughs> लूँगी मेरे छोटे, पहले तेरे से तो निपट लूँ। <laughs> ऐसा कहकर Chudail चिंटू को गर्दन से पकड़ लेती है।
ए, ये, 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 ये क्या कर रही हो? तो, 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 तो तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम मुझे कुछ नहीं करोगी, तुम अपना वादा तोड़ रही हो।
<laughs> अरे चुड़ैलों के भी कोई वादे होते हैं। <laughs> ऐसा कहकर Chudail चिंटू को मार डालती है। उधर चिंटू की आवाज़ सुनकर राका भी आ जाता है और Chudail को देखकर बोलता है,
तो, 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 तुम तुम बाहर कैसे आ गई Chudail? चिंटू कहाँ है? चिंटू कहाँ है?
<laughs> चिंटू को जहाँ जाना था चला गया। <laughs> अब तुझे भी उसके पास भेज देती हूँ। बहुत पैसा कमा रहा था मेरी नुमाइश करके। <laughs> ऐसा कहकर Chudail राका को भी मार डालती है। <laughs> मज़ा आ गया आज़ाद होकर। अब बताऊँगी उन लोगों को जो मुझे देखने आ रहे थे। <laughs> ऐसा कहकर Chudail वहाँ से गाँव चली जाती है और लोगों को मारने लगती है। Chudail की खबर तांत्रिक तक पहुँच जाती है और वो भी गाँव पहुँचता है।
बस दुष्ट Chudail, बहुत हो गया, अब तू ना बचेगी। पिछली बार तुझे कैद करके गलती करी थी मैंने, आज ये गलती नहीं करूँगा।
<laughs> तू मारेगा मुझे? हाँ? <laughs> तांत्रिक उसकी एक नहीं सुनता और उस पर शिवजी की भभूत डाल देता है, जिससे वो Chudail वहीं जलने लगती है। अरे मर गई रे, तांत्रिक ये क्या डाल दिया तूने मुझ पर, तेरा नाश मिटे। कुछ ही पल में Chudail जलकर राख हो जाती। वो एक काली और घनी अंधेरी रात थी। विहान, अंकुश, प्रीति और काजल चारों कॉलेज के दोस्त विहान का बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए एक रिजॉर्ट जा रहे होते हैं। रास्ते में जाते समय प्रीति कार की खिड़की से एक सुंदर सी नदी देखती है। वाह, क्या सुंदर नदी है ये, कितना खूबसूरत नजारा है। हाँ यार, लेकिन जैसे ही वो लोग आगे निकल जाते हैं, अचानक से वो नदी गायब हो जाती है। ओ नो, वो नदी वो नदी अचानक से गायब कैसे हो गई? ये सब क्या था? पता नहीं काजल, ये काफी हैरानी वाली बात है। ये रास्ता बहुत हॉन्टेड वाइब दे रहा है यार मुझे।
अरे क्या तुम लोग भी ना, देखो सामने एक मंदिर है, उसमें एक पंडिताइन पूजा कर रही है। हाँ देखो तो।
थैंक गॉड, अब मेरी जान में जान आई। हाँ, मैं भी बहुत डर चुकी थी। देखते ही देखते रिजॉर्ट आ जाता है। रिजॉर्ट बाहर से काफी सुनसान और डरावना लगता है।
ये रिजॉर्ट है या कोई भूत बंगला? प्रीति, काजल, ये कैसा रिजॉर्ट चूज़ किया तुम दोनों ने?
कहाँ है ये भूत बंगले जैसा? अरे अंदर से बिल्कुल सुंदर है। ये रिजॉर्ट देखोगे तो फैन हो जाओगे। चलो चलो, अब कुछ ही देर में बारह बजने वाले हैं। हमें विहान का बर्थडे केक भी तो कट करना है। चारों रिजॉर्ट के अंदर कदम रखते हैं और चेक इन करके अपना अपना सामान रखकर रिजॉर्ट के टेरेस पर विहान का बर्थडे केक काटने के लिए चले जाते हैं। तभी वहाँ पर केक पर लिखा होता है, हैप्पी डेथ डे।
ये कैसा घिनौना मज़ाक है गाइस, आज मेरा बर्थडे और तुमने इस केक पर हैप्पी डेथ डे लिखवा कर लाया है। हाँ प्रीति, ऐसे मज़ाक भी कोई करता है क्या?
नो गाइस, मैंने ऐसा कोई मज़ाक नहीं किया। इस केक पर पहले हैप्पी बर्थडे ही लिखा था। मैंने अपनी आँखों से देखा था केक शॉप में पैक करते समय, लेकिन अभी ये विहान मेरा विश्वास करो, माँ और पापा की कसम इस केक पर मैंने हैप्पी बर्थडे लिखवाया था। मैं तुम्हारे साथ बर्थडे के दिन ऐसा मज़ाक क्यों करूँगी भला?
ओके एनीवेज, चलो अब केक काट लेते हैं। इतने सालों की दोस्ती रही है हमारी प्रीति। मैं जानता हूँ कि तुमने नहीं किया ये, शायद कोई और केक आ गया हो तुम्हारे पास। छोड़ो ये सब।
हाँ विहान, वही मैं भी कह रही थी कि केक काटना एक रिवाज है, भले ही उस पर कुछ भी लिखा हो। विहान उस केक को काटता है और सभी को खिलाता है। थोड़ी देर बाद सभी अपने अपने कमरों में सोने जाते हैं और तभी प्रीति को विहान के केक पर जो लिखा था वो सोच सोच कर काफ़ी हैरानी हो रही होती है। ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने जब यहाँ आने से पहले चेक किया तभी केक पर हैप्पी बर्थडे लिखा था। शायद सच में मैंने कोई गलत केक उठा लिया शायद। प्रीति को नींद ही नहीं आती और इसलिए वो ऊपर टेरिस पर खुली हवा में जाती है। तभी उसे वहाँ पर एक काली साड़ी पहने औरत दिखाई देती है। ये कौन है? ये औरत? हेलो, आप यहाँ पर क्या कर रही हैं वो भी इस वक्त? वो औरत प्रीति को कोई जवाब नहीं देती है और फिर जब प्रीति उसे छूती है तभी प्रीति महसूस करती है कि वो तो हवा है और उसका शरीर ही नहीं है। ये क्या? इसे छूने पर मुझे इसका शरीर महसूस क्यों नहीं हो रहा?
क्योंकि मैं एक मरी हुई चुड़ैल हूँ।
<laughs> आ, बचाओ! चुड़ैल, चुड़ैल, आ!
<laughs> तुम चारों ने इस रिजॉर्ट में आकर बहुत बड़ी भूल कर दी है। अब तुम्हें सजा भुगतनी तो पड़ेगी ही। अब मैं तुम्हें मार डालूँगी।
नहीं नहीं, प्लीज़ ऐसा मत करना, मुझे माफ़ कर दो। मैं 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 और मेरे दोस्त यहाँ से चले जाएँगे, हम वापस नहीं आएँगे यहाँ पर, हमें माफ़ कर दो।
चुड़ैल कभी माफ़ नहीं करती, वो सिर्फ़ इंतकाम लेती है। जिस भी इंसान ने इस Bhootiya रिसोर्ट में आने की गलती की, उसे उस गलती की सजा तो मिलकर ही रहती है।
क्या? नहीं! चुड़ैल अपने नुकीले नाखून प्रीति के पेट में घुसाती है और वहीं पर प्रीति की मौत हो जाती है, जिसके बाद चुड़ैल उसे खा जाती है।
<laughs> अब उन तीनों की भी बारी है, उन तीनों को भी मरना होगा। आज की रात उनकी ज़िंदगी की आखिरी रात है।
तीनों रात भर सोते हैं और फिर अगले दिन उठते ही उन्हें प्रीति नहीं दिखती, जिसके बाद वो काफ़ी परेशान हो जाते हैं।
प्रीति, प्रीति कहाँ है काजल?
नहीं पता, रात को मैं इतना थक गई थी कि मैं एकदम से घोड़े बेचकर सोई गई।
गाइस ये देखो, मुझे उसका मैसेज आया है। उसने कहा है कि रात को उसके घर पर किसी की डेथ हो गई है, इसीलिए उसे रात को ही निकलना पड़ा यहाँ से। लेकिन हमें बताकर तो जाती, वो अकेले कैसे गई होगी? क्या पता विहान। खैर अब वो तो जा चुकी है, चलो हम तीनों क्यों टाइम वेस्ट करें, लेट्स डू पार्टी. हाँ। <laughs>
जैसे ही काजल स्विमिंग पूल में स्विमिंग करने जाती है, वैसे ही उसे ऐसा महसूस होता है कि कोई पानी के भीतर से उसके पैर खींच रहा है। ये क्या, मुझे ऐसा क्यों फील हो रहा है कि जैसे कोई मेरा पैर खींच रहा हो? ये सब क्या हो रहा है? काजल को कुछ समझ नहीं आता। थोड़ी देर बाद अचानक से उस पानी में ढेर सारे भूत आते हैं और काजल को चारों तरफ़ से घेर लेते हैं। उन सभी को देख काजल के हाथ पाँव सुन्न पड़ जाते हैं। आ भूत भूत, बचाओ, अंकुश, विहान, छोड़ दो छोड़ दो मुझे। अगर मुझे पहले पता होता कि ये Bhootiya रिजॉर्ट है तो मैं यहाँ अपने दोस्तों के साथ आती नहीं, बिल्कुल नहीं आती। मुझे माफ़ कर दो, छोड़ दो मुझे। लेकिन वो भूत उसकी एक नहीं सुनते और उसके करीब आने लगते हैं और फिर वो सब उसे खा जाते हैं। काजल स्विमिंग पूल में ही मर जाती है। जब अंकुश और विहान नीचे पहुँचते हैं तभी स्विमिंग पूल का पानी लाल हो चुका था।
अरे स्विमिंग पूल का पानी लाल कैसे हो गया अचानक से? हाँ यार, और ये काजल कहाँ है? उसने तो कहा था कि वो स्विमिंग करने जा रही है, लेकिन वो तो स्विमिंग पूल में है ही नहीं।
तभी अंकुश और विहान घबरा जाते हैं और वो दोनों काजल को पूरे रिसोर्ट में यहाँ से वहाँ ढूँढने लगते हैं। तभी उन्हें टेरेस पर मरी हुई प्रीति का कंकाल दिखाई देता है। उसके मांस को चुड़ैल ने पूरी तरह खा लिया था। विहान देखता है कि उसके कंकाल के हाथ में अब भी वो ब्रेसलेट है जो प्रीति पहनती थी।
अंकुश, ये ये तो प्रीति के ब्रेसलेट है और ये कंकाल किसी औरत का है। इसका मतलब इसका मतलब प्रीति की मौत हुई है।
तभी अंकुश को प्रीति के पिताजी का कॉल आता है।
और बेटा, कैसा चल रहा है तुम्हारा बर्थडे ट्रिप? कहाँ है विहान? बेटा, हम तुम चारों को बहुत मिस कर रहे हैं।
अंकुश समझ जाता है कि प्रीति के घर पर किसी की डेथ नहीं हुई है और जब वो कॉल कट करता है तब उसके चैट्स में वो मैसेज भी नहीं होता जो प्रीति के नंबर से उसे सुबह आया होता है।
ये नहीं हो सकता। प्रीति प्रीति, तुम हमें ऐसे छोड़कर नहीं जा सकती हो प्रीति। ये सब क्या हो गया अंकुश? लेकिन ये सब कैसे हुआ? किसने मारा प्रीति को?
तभी ऊपर से अंकुश जब नीचे की तरफ़ देखता है तभी उसे स्विमिंग पूल के पानी पर काजल का कंकाल भी तैरते हुए दिखता है। ये दृश्य देख फिर से उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं।
काजल! ये क्या? इसका मतलब स्विमिंग पूल में काजल की मौत हुई है और इसीलिए स्विमिंग पूल का पानी लाल रंग में बदल गया? ये सब क्या हो रहा है विहान? काजल और प्रीति को कौन मार सकता है?
तभी उन्हें वहाँ पर भूतों के हंसने की आवाज़ सुनाई देती है।
<laughs> ये आवाज़, ये तो भूतों की आवाज़ है। इसका मतलब इसका मतलब यह है कि ये रिजॉर्ट एक Bhootiya रिजॉर्ट है और यहाँ पर भूतों का बसेरा है अंकुश।
अंकुश और विहान जैसे ही ये बात आपस में एक दूसरे से बोलते हैं, तभी तुरंत उनके सामने वो सभी भूत प्रकट हो जाते हैं।
<laughs> अब हम तुम दोनों को नहीं छोड़ेंगे। तुम दोनों की मौत तो आज तय है। <laughs>
अंकुश और विहान दोनों बहुत डर जाते हैं और तभी वो दोनों अपने कदम पीछे की तरफ करने लगते हैं और इसी कारण अचानक से विहान टेरिस से नीचे स्विमिंग पूल में गिर जाता है। विहान के नीचे गिरते ही सभी भूत अंकुश को मारकर अब विहान के पास भागते हैं। तभी विहान को उस मंदिर की याद आती है जिसे उन चारों ने आते वक्त देखा था। विहान तेजी से रिजॉर्ट के बाहर भागने लगता है और वो मंदिर के पास जाता है, लेकिन उसे मंदिर के बाहर ही वो पंडिताइन दिख जाती है। का हुआ बेटा, कोई परेशानी है क्या?
वो वो पंडिताइन जी, Bhootiya रिजॉर्ट।
विहान उस पंडिताइन को सब कुछ बता देता है, जिसके बाद वो उसके साथ चलती हैं। तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं है विहान बेटा, मैं हूं ना, मैं उन सभी भूतों को आज खत्म करके ही रहूंगी। लेकिन विहान देखता है कि उस पंडिताइन के पैर तो उल्टे हैं। ये देखकर उसके हाथ कांपने लगते हैं और सांसें थम जाती हैं। वो रुक जाता है। क्या हुआ, तुम रुक क्यों गए?
तो, तो तुम एक चुड़ैल हो, तुम्हारे पैर उल्टे हैं।
तो आखिर तुम्हें पता चल ही गया, अब क्या कर सकते हैं, अब तो मुझे अपने असली रूप में आना ही होगा। तभी चुड़ैल अपने असली रूप में आती है और चुड़ैल को हवा में उड़ते देख विहान के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। चुड़ैल विहान को पकड़कर उस Bhootiya रिजॉर्ट में ले जाती है। तुझे क्या लगा भूतों को हराना इतना आसान है? मैंने तुझसे यहाँ आने से पहले ही वादा किया था, याद है? उस केक पर हैप्पी डेथ डे लिखा हुआ था, वो मैंने ही तो लिखा था। और आज तेरा जन्मदिन नहीं, मरण दिन होगा, मरण दिन। <laughs> इतना कहकर वो चुड़ैल विहान को भी खा जाती है और इस तरह Bhootiya रिजॉर्ट में जो कोई भी जाता उसका यही हाल होता। ऐसा माना जाता है कि आज तक उस Bhootiya रिजॉर्ट में उन सभी मरे हुए लोगों की आत्माएं रातों में।